दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा Portulaca flower plant की केयर आप लोग कैसे करेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावर पाने के लिए फर्टिलाइजर आपको Portulaca flower plant को क्या देना है। देखिए मेरे पास अभी दो कलर के हैं, ये देखिए एक कलर ए है और एक कलर येलो है। ये दो कलर है, एक ही पॉट में लगा हुआ है। फ्लावर की संख्या आप लोग देख पा रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा फ्लावर खिले हुए हैं। और इसको Portulaca को 9oclock भी कहते हैं। देखिए एक 6 इंच की पॉट है, ये देखिए एक 6 इंच की पॉट है और 6 इंच की पॉट में इतने सारे फ्लावर है, बहुत सारे फ्लावर है। तो ये फ्लावर प्लांट की केयर मैं कैसे करता हूँ? ऑर्गेनिक लिक्विड फर्टिलाइजर में मैं काउडंग केक से यानी कि उपले से बना हुआ लिक्विड फर्टिलाइजर मैं हफ्ते में एक बार यूज करता हूँ, सॉइल में देता हूँ 200 से लेके 300 एम एल तक, और हमको अच्छा रिजल्ट मिल रहा है। साथ में कुछ केमिकल फर्टिलाइजर भी देते हैं, वो भी आप लोगों को मैं शेयर करूंगा। एक बात ध्यान रखिएगा, जिस टाइम ये फ्लावर खिल जाते हैं नेक्स्ट डे ये मुरझा जाएंगे, यहाँ पर फिर सीड बनना चालू होगा। तो आप सीड अगर रखना चाहेंगे तो अच्छी बात है, नहीं रखना चाहेंगे तो आपको जैसे कि ये फ्लावर मुरझा चुके हैं, देखिए यहाँ से इसको पिंच कर देना है। जैसे आप पिंचिंग कर देंगे तो यहाँ से फिर से दो दो ब्रांचेस आएंगे और यहाँ पर फिर से फ्लावर लगेंगे। हमारी फ्लावर प्लांट क्या करेगा, पूरा एनर्जी फ्लावर खिलाने के लिए लगा देंगे। आप अगर पिंचिंग कर देंगे, पिंचिंग नहीं करेंगे तो क्या करेगा, वो सीड तैयार करने के लिए इसका कुछ एनर्जी लगा देगा और आपको फ्लावर की संख्या कम मिलेंगे, फ्लावर प्लांट बुशी भी कम होगा। इस बात को ध्यान रखें। ये फ्लावर प्लांट में मेलीबाग काफ़ी ज़्यादा लगते हैं, हमने देखा है बहुत अच्छा से मेलीबाग बहुत ज़्यादा लगते हैं। तो मेलीबाग अगर लगते हैं तो वो कंडीशन में आपको एक्टारा 0.5 ग्राम यानी कि आधा ग्राम 1 लीटर पानी में मिला के ये फ्लावर प्लांट के ऊपर स्प्रे करेंगे। आज एक बार, 4 दिन बाद एक बार, आपके फ्लावर प्लांट में जितने भी मेलीबाग होगा सब चला जाएगा, एक भी नहीं रहेगा। ओवर वाटरिंग करेंगे तो क्या होगा, इसका जो रूट्स है, स्टेम है, स्टेम रॉट हो जाते हैं, रूट रॉट हो जाते हैं और आपके फ्लावर प्लांट धीरे धीरे करके मारा जाते हैं। इसमें अगर एक दिन पानी नहीं देंगे ये एज it is रहेगा, फ्लावर प्लांट मरेगा नहीं, हल्का सा मुरझा सकते हैं, लेकिन जैसे आप पानी दे देंगे आधा घंटे के अंदर ये फ्लावर प्लांट फिर से सही हो जाते हैं। Portulaca यानी कि 9oclock की आप प्रोपगेशन कैसे करेंगे, इसका कटिंग से बहुत ही इजीली प्रोपगेशन साल की किसी भी मंथ में आप कर सकते हो, अभी भी कर सकते हैं।
यहाँ से एक कटिंग्स हम ले लेंगे और नॉर्मल सॉइल में लगा के अभी शेड में रखेंगे। पंद्रह दिन के अंदर इसमें रूट हो जाते हैं और हमारी फ्लावर प्लांट हरा भरा होने लगते हैं। पंद्रह दिन टाइम लगते हैं, इससे ज़्यादा नहीं लगते। तो आप बहुत ही आसानी से प्रोपगेशन भी कर सकते हो। आपके पास अगर एक प्लांट है, एक से आप सैकड़ों प्लांट बना सकते हैं। पानी कम से कम देंगे, ज़्यादा नहीं देंगे। ध्यान रखिएगा हल्का मॉइस्ट रहे, इसी हिसाब से पानी देंगे। कॉन्फिडोर और नहीं तो इमिडाक्लोप्रिड 17.8 एस एल कोई भी कंपनी की होगा, वन एम एल एक लीटर पानी में मिला के हफ्ते में एक बार जरूर स्प्रे करें। मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट बहुत ज़्यादा जरूरी है ये फ्लावर प्लांट को, क्योंकि नॉन स्टॉप फ्लावरिंग करेंगे, अभी रेनी सीजन में भी करेंगे, ये आपको फ्लावर देते ही रहेंगे ऐसे करके अभी। तो क्या होगा, इसमें फ्लावर खिलने के लिए मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट में आपके पास एग्रोमिन मैक्स है, दो ग्राम एक लीटर पानी में मिला के स्प्रे करें, नहीं तो Rexolin Cxk आपके पास होगा क्योंकि आप गार्डनिंग करते हैं। वन ग्राम एक लीटर पानी में मिला के स्प्रे करें। अगर ये सब चीज़ नहीं है तो आप सिर्फ Sagarika seaweed liquid fertiliser spray करें, टू एम एल एक लीटर पानी में मिला के हफ्ते में एक बार, तब भी चलेगा। चलिए कुछ केमिकल फर्टिलाइजर आज मैं दूंगा और आप लोगों को मैं दिखाता हूं मैं केमिकल फर्टिलाइजर कितने दिन में देते हैं और क्या-क्या देते हैं। फर्टिलाइजर देने के लिए हमने लिए है एक लीटर पानी। देखिए एक लीटर पानी और यहाँ पर देखिए N P K nineteen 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 ये हमने लिए है एक ग्राम क्वांटिटी में और एक लीटर पानी में डाल दिए हैं। एक ग्राम क्वांटिटी में हमको लेना है मैग्नीशियम सल्फेट यानी कि एप्सम साल्ट, ये दोनों हमने एक लीटर पानी में मिला दिए। इसके बाद बहुत अच्छा से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इससे हम मिक्स कर लेंगे बहुत अच्छे से। वाटर सोल्यूबल फर्टिलाइजर होने के कारण ये तुरंत मिक्स हो जाते हैं, डिजल्व हो जाते हैं। इसमें से हम 300 से लेके 500 एम एल ये पॉट में हम दे देते हैं। देखिए ये 300 एम एल हमने दे दिए हैं, पॉट छोटे हैं, 200 एम एल करीब और हम डाल देंगे। 200 एम एल हमने और डाल दिए। देखिए 6 इंच की एक पॉट है, इतना ही फर्टिलाइजर हम देते हैं और ये फर्टिलाइजर हम हर चौथे दिन देते हैं। 4 दिन अंतर से एक बार हम ये फर्टिलाइजर देते हैं। हमको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिल रहा है। ऐसे करके आप अगर फर्टिलाइजर देंगे तब भी आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इनकेस अगर आप लोग सिर्फ ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर देना चाहेंगे, कोई भी केमिकल फर्टिलाइजर नहीं देना चाहेंगे तब भी चलेगा। तब भी आप काउडंग केक से बना हुआ लिक्विड फर्टिलाइजर हफ्ते में एक बार यूज करेंगे तब भी आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। उम्मीद करूंगा दोस्तों आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें। Thanks for watching.